नमस्कार दर्शकों, मैं हूं आचार्य Mayank Sharma. दर्शकों, शनिदेव जो है बहुत जल्द वक्री होने जा रहे हैं। 29 जून से लेके 15 नवंबर तक शनिदेव जो है कुंभ राशि में ही वक्री अवस्था में रहते हैं। ज्योतिष में कहा गया है कि जब जब कोई शुभ ग्रह अगर वक्री होता है तो उसके शुभ फलों की वृद्धि होती है। अगर कोई पापी ग्रह जैसे शनि या मंगल अगर वक्री होते हैं तो उनके अशुभ फलों में वृद्धि होती है। वक्री शनि की अवस्था में सभी राशियों को सावधानी रखने की जरूरत होती है और क्या कुछ खास करना चाहिए और किन चीज़ों से बचना चाहिए, ये आज हम आपको सभी 12 राशि वालों के बारे में बताएंगे कि उनको आने वाले समय में किन चीज़ों में सावधानी रखनी चाहिए, धन का निवेश करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, क्योंकि शनि देव वक्री है तो कोई गलत कार्य ना हो जाए, जल्दबाजी में कोई गलत निर्णय ना ले बैठे, इसके बारे में भी आपको बताएंगे।
135 दिनों तक शनि चलेंगे उल्टी चाल। 135 दिनों तक वक्री शनि की दृष्टि किनके लगाएगी लॉटरी। 135 दिनों तक क्या वक्री शनि लगाएंगे खुशियों पर ब्रेक। 135 दिनों तक शनि कृपा से मिलेगी कितनी दौलत। 135 दिनों तक दंडाधिकारी बनकर शनि दंड देंगे या फिर राहत। क्या कहती है शनि की वक्री चाल, देखिए सिर्फ और सिर्फ Dharm Gyan पर। नमस्कार, Dharm Gyan के दर्शकों का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ kavita राणा। मेरे साथ मौजूद हैं आचार्य Mayank Sharma जी। मयंक जी, स्वागत है आपका।
धन्यवाद kavita जी, सभी दर्शकों को सादर नमस्कार।
ग्रह गोचर की दुनिया से देखिए आपकी बार हम आप लोगों के लिए लेकर आए कि क्या कहता है न्यायाधीश शनि महाराज की बदलती चाल। मैं आपको बता दूं कि 29 जून को शनि, जो कि अपने घर में अब तक मार्गी होकर बैठे हुए थे कुंभ में, लेकिन 29 जून को वक्री हो जाएंगे। और वक्री अवस्था कब तक इनकी बरकरार रहेगी? आपके 15 नवंबर तक, यानी कि साढ़े चार महीने तक वक्री शनि किस प्रकार से आपको शुभ और अशुभ दोनों परिणाम दे दे सकते हैं। शनि की दृष्टियां किस प्रकार से आपके जीवन में एक बड़ा परिवर्तन लेकर आ रही है, इसी पर आइए आज चर्चा करते हैं मयंक जी के साथ। बताएं मयंक जी।
बिल्कुल, देखिए कन्या लगन की बात करें, कन्या राशि की बात करें तो छठे भाव में गोचर में ये कहा जाता है कि शनिदेव जो हैं अधिकतर शुभ फल देते हैं।
जी।
तीसरा, छठा और ग्यारहवां भाव अगर शनि बैठे हैं तो बहुत शुभ देंगे, लेकिन जब नक्षत्र परिवर्तन करेंगे तो परेशानी बढ़ा भी सकते हैं, क्योंकि शनि के बारे में कहा गया kavita जी, लंबे समय तक एक राशि में रहते हैं शनि और गुरु।
जी।
शनि तो ढाई साल रहते हैं, गुरु तेरह महीने रहते हैं, यानी कि शनि तो लगभग लगा लीजिए कि दुगने से भी ज़्यादा गुरु से एक राशि में रहते हैं।
जी।
जब ये छठे भाव में आकर अभी जैसे पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र में शनि आए थे तो कहीं ना कहीं कुछ थोड़ी सी उसमें दिक्कतें बढ़ती हैं, लेकिन अब शनि वक्री हो रहे हैं तो वक्री शनि कन्या वालों के लिए काफ़ी शुभ माने जाएंगे।
हम्म। जी।
और वक्री चाल चलते चलते जैसे ही शतभिषा में जाएंगे तो और भी बली हो जाएंगे और लाभ देंगे।
हम्म।
तो मेरा मानना है कि ये समय जो है कन्या राशि वालों के लिए वक्री शनि जो है कहीं ना कहीं लाभ देके जा सकते हैं, कष्टों से छुटकारा दे सकते हैं। गुरु भी भाग्य स्थान में है, शनि भी शुभ हो रहे हैं, तो लगन के जो केतु के अशुभ फल ज़्यादा मिल रहे हैं उनमें कटौती आना तय है।
जी।
तो इस तरह का लाभ जो है यहाँ शनिदेव आपको देके जाएंगे। दूसरी बात यह कि गोचर में शनि की दृष्टि का बड़ा महत्व है।
हम्म।
शनिदेव जहाँ बैठते हैं उस भाव को बढ़ाते हैं और जहाँ देखते हैं उस भाव के फलों में कमी कर देते हैं, ऐसा शनि के बारे में कहा गया है।
जी।
तो इसलिए आज हम आपको बताएंगे छठे भाव में रह के क्या फल देंगे अब, और इनकी जो तीसरी दृष्टि पड़ रही है आपकी अष्टम भाव पर, सप्तम दृष्टि पड़ेगी खर्च भाव पर, दशम दृष्टि पड़ेगी आपके पराक्रम भाव पर, तो इन भावों को भी कैसे प्रभावित करेंगे इसकी भी जानकारी विस्तार से दी जाएगी और अंत में उपाय भी बताए जाएंगे।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल, तो इसी के साथ आइए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं सबसे पहले कि शनि की जो तीसरी दृष्टि है वो आपके किस भाव पर पड़ रही है और वहां से आपको किस तरह से प्रभावित कर रही है।
देखिए, शनि की तीसरी दृष्टि जो पड़ रही है आपकी, वो पड़ रही है अष्टम भाव पर, नीच दृष्टि।
जी।
तो ये शनिदेव यहाँ क्या करेंगे, सेहत संबंधी परेशानियां या हेल्थ इश्यूज की समस्याएं बढ़ा सकते हैं, क्योंकि यह नीच राशि है तो दिक्कत देगी।
जी।
तो थोड़ा सा क्या रहेगा, लगन भाव में केतु भी है और शनि की तीसरी दृष्टि अष्टम भाव पर पड़ रही है। सेहत का ध्यान रखें अपना, और जो घर के बड़े बुजुर्ग हैं उनको अपनी विशेषकर सेहत का इस समय ध्यान रखना चाहिए।
जी।
किसी भी तरह की कोई लापरवाही सेहत को लेके आपको नहीं रखनी चाहिए। और शनि छठे भाव में भी बैठे हैं तो इसी वजह से आपको यहाँ पर थोड़ा सा सतर्क होना पड़ेगा इस समय। यानी कि काम तो आपका धीरे धीरे ठीक होता ही चला जाएगा, मगर सेहत प्रभावित ना हो शनिदेव के कारण, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखना है।
जी।
एक दिनचर्या बनाइए, अपना खान पान अच्छा रखिए तो आपके लिए बहुत ही बेहतर रहेगा। अगर आपको कोई पुरानी बीमारी चल रही है तो वो इस समय थोड़ा सा वक्री गति से चलते हुए थोड़ा सा वो बढ़ सकती है, तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए।
जी। चलिए आइए अब आगे बढ़ते बात करते हैं कि शनि की देखिए तृतीय दृष्टि किस आ, क्या आप किस तरह से आपको प्रभावित करेगी ये तो जानिए, लेकिन शनि की सप्तम दृष्टि किस तरह से आपको हानि भी पहुंचा सकती है और किस तरह से लाभ भी देकर जा सकती है ये भी जान लेते हैं।
देखिए, शनि की सप्तम दृष्टि पड़ेगी आपके खर्च के भाव पर, और कहते हैं ना शनि यहाँ पर विदेशों से लाभ जरूर दिलाते हैं।
जी।
ऐसे में विदेश यात्रा का योग बनाते हैं, पढ़ाई लिखाई के लिए विदेश यात्रा होगी, काम कारोबार के सिलसिले में विदेश यात्रा होगी जो कि सार्थक साबित होगी, लेकिन यहाँ खर्च भी थोड़े से बढ़ेंगे इस समय पे, तो आप कोशिश करें कि फिजूल खर्ची ना हो, बेवजह के खर्चे या बेवजह की किसी भी तरह की परेशानी में पड़ने से आपको बचना चाहिए।
हम्म। जी। जी।
कन्या राशि वालों को यहाँ इस चीज़ का बड़ा ध्यान रखना पड़ेगा, अन्यथा तो परेशानी बढ़ सकती है। लगन में अभी केतु संपूर्ण वर्ष रहेंगे 2024 में, तो इसलिए थोड़ा सा सावधानी आपको और ज़्यादा रखनी पड़ेगी। तो कन्या राशि वालों इस लिहाज से थोड़ा सा यहाँ आपको केयरफुल रहना पड़ेगा। शत्रु बाधा की परेशानी ना हो, किसी के साथ मनमुटाव से बचें या रिश्तों को मधुर करने की कोशिश करेंगे तो आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा।
इसी के साथ मयंक जी, शनि की दशम दृष्टि इनके लिए क्या, क्या कैसी रहेगी?
देखिए, शनि की दशम दृष्टि पराक्रम भाव पर है, तो यहाँ आपके लिए ये दृष्टि जो है काफ़ी लाभप्रद साबित होगी।
हम्म।
पराक्रम बढ़ेगा आपका, हिम्मत आएगी। गुरु की दृष्टि भी पड़ रही है यहाँ, दोनों की दृष्टि है, शनि और गुरु की दृष्टि, जिसके फलस्वरूप आपको यहाँ अच्छे परिणाम मिल सकते हैं।
जी।
भाग्य साथ देगा, भाई बहन का सहयोग मिलेगा, खासकर छोटे भाई बहन है तो, और उनकी भी प्रोग्रेस होगी और आपके लिए भी ये गोचर बहुत अच्छा रहेगा।
जी।
काम कारोबार के लिए, आर्थिक स्थिति के लिए, नौकरी के लिए, व्यवसाय के लिए ये बड़ा ज़बरदस्त लाभ देगा।
हम्म।
शनि का छठे भाव में बैठना, अचानक से धन लाभ की प्राप्ति होना, लॉटरी लगना या अचानक से रुका हुआ पैसा मिलना, कहीं ना कहीं आपको लाभ ज़रूर देता है और आपकी आर्थिक स्थिति को मजबूत कर देता है। तो छठे भाव में शनिदेव जो है kavita जी, ये शुभ फल देते हैं कि नौकरी, व्यवसाय, बिजनेस में लाभ देते हैं, धन लाभ की अच्छी प्राप्ति होती है, लेकिन खर्च भी बढ़ाते हैं, परेशानी भी देते हैं, सेहत संबंधी परेशानी भी देते हैं।
हम्म। जी।
तो कुल मिलाकर यहाँ पर इस तरह के फल जो हैं आपको देखने को मिलेंगे।
चलिए, और इसी के साथ मयंक जी, क्या कुछ उपाय हैं शनि से संबंधित जो खासकर कन्या राशि, कन्या लगन वाले लोगों को करना जरूरी हो जाता है?
देखिए, उपाय के तौर पे kavita जी को क्या करना चाहिए कि इस समय हनुमान चालीसा का जाप करना चाहिए कन्या राशि, कन्या लगन वालों को निरंतर ही, और विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करना भी आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा।
जी।
और इस समय अगर आ, आ, देखें तो शनिदेव के छठे भाव पर रहने के चलते आप शनिदेव के उपाय भी कर सकते हैं।
हम्म।
जैसे प्रत्येक शनिवार गरीब व्यक्तियों को खाना खिलाएं, उनकी सेवा करें, काले वस्त्र का दान करें, काले तिल, काले चने, सरसों का तेल, लोहे का दान कर सकते हैं, कोयले का दान कर सकते हैं, जो आपके धोबी होते हैं, वॉशरमैन, उनको, और साथ ही साथ शनिदेव को सरसों का तेल भी चढ़ा सकते हैं शनिवार की संध्या काल में।
जी। हम्म।
तो ये सब उपाय करने से आपको विशेष लाभ मिलेगा और सुख समृद्धि की प्राप्ति होगी, और जो भी कोई परेशानियां जीवन में चल रही हैं उनमें कुछ ना कुछ कमी रहेगी। इस समय बहुत से लोग नए कार्य की शुरुआत करना चाहेंगे तो लगन में केतु, छठे भाव में शनि, थोड़ा सा सोच समझ कर करें।
जी।
अपनी कुंडली का अध्ययन कराने के बाद ही किसी नए कार्य की शुरुआत करने में आपको पड़ना चाहिए, वरना तो कोशिश ये करें कि इस समय पे जो जैसा चल रहा है वैसे ही चला कर रखें।
चलिए, तो इसी के साथ मैं आपको याद भी दिला दूं कि अगर आपको अपनी कुंडली का विश्लेषण करवाना है, वास्तु से संबंधित कोई जानकारी चाहिए, कुछ भी जानना है, पूछना है, तो कुछ नहीं करना आपको, स्क्रीन पर दिख रहे इस नंबर के जरिए आपको बस एक फ़ोन घुमाना है मयंक जी को।
जी।
चलिए, हम दोनों को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।